हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। और हमारा जो टॉपिक है वो चल रहा था शिक्षा मनोविज्ञान का। शिक्षा का मतलब है व्यवहार में उन्नयन करना, यानी उन्नति करना, जो चीज़ विकसित नहीं है व्यवहार में उसको विकसित करना। और मनोविज्ञान जो है उसका सबको पता है, व्यवहार का अध्ययन करना। जो वर्तमान में मनोविज्ञान का अर्थ है, वाटसन ने जो व्यवहार का विज्ञान दिया था उसी हिसाब से मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना जाता है, जिसमें व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। तो अभी जो शिक्षा मनोविज्ञान का टॉपिक है हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। आज हम शिक्षण के रूप यानी शिक्षा मनोविज्ञान है तो जाहिर सी बात है इसके अंदर शिक्षण भी शामिल है। और शिक्षण के रूप, जो शिक्षण है वो कितने ध्रुवीय है पुरानी विचारधारा के हिसाब से और नई विचारधारा के हिसाब से। तो पहले शिक्षण के रूप जो है वो है औपचारिक, अनौपचारिक, मोस्टली दो ही हैं, लेकिन अभी जो वर्तमान में चल रहा है वो निरौपचारिक शिक्षा भी चल रही है, निरौपचारिक शिक्षण भी चल रहा है। लेकिन मोस्टली जो है प्रमुख जो है, मुख्य जो है वो दो ही हैं। एक औपचारिक रूप, औपचारिक रूप जो है विद्यालय शिक्षा, इसका एक प्रॉपर टाइम टेबल होता है, एक प्रॉपर बाउंड्री के अंदर दी जाती है, इसमें अनुशासन भी होता है, निश्चित समय पे परीक्षाएँ होती है, निर्धारित डेट होती है उन परीक्षाओं की, निश्चित विधियाँ होती है, निश्चित स्थान होता है और पूर्व नियोजित होती है। मतलब ये ऐसा नियोजन किया जाता है, ऐसी योजना बनाई जाती है भी एक साल इस क्लास में बैठेगा बच्चा, फिर एग्ज़ाम होंगे, फिर नेक्स्ट क्लास में। तो इस तरीके से जो होता है वो औपचारिक शिक्षा होती है, औपचारिक रूप होता है, फॉर्मल एजुकेशन, ठीक है। फिर आती है अनौपचारिक रूप। अनौपचारिक रूप में क्या है, कहीं भी कैसे भी किसी के द्वारा भी कोई टाइम लिमिट नहीं होती, कोई बाउंड्री नहीं होती, कोई विधियाँ नहीं होती, कोई निश्चित समय नहीं होता। तो उस जब जब कुछ सीखने को मिलता है ऐसी स्थिति में तो उसको अनौपचारिक रूप कहती हैं। जैसे अगर कोई बच्चा परिवार से सीख रहा है, समाज से सीख रहा है, तो वो उसकी अनौपचारिक शिक्षा है। जैसे बच्चा स्कूल में छः घंटे जाता है लेकिन बाकी सारा टाइम जो है वो अपने घर पे रहता है, अपने जो है उसके फ्रेंड्स होते हैं उनके साथ रहता है, तो जो उनसे सीखता है वो अनौपचारिक शिक्षा के अंदर आ जाता है। इसमें कोई अनुशासन नहीं होता, माँ होती है या फिर कोई और उसे जो है कुछ सिखाता है, कोई निश्चित समय नहीं होता, कोई स्थान नहीं होता, कोई विधियाँ नहीं होती, निश्चित नहीं होता कुछ भी, और पूर्व नियोजित नहीं होता। ऐसा नहीं होता कि सबसे माँ ने कुछ डिसाइड किया हो या फिर उतने इतनी देर में वो सिखाएगी, ऐसा नहीं होता। बच्चा कभी भी कुछ भी कहीं से भी किसी से भी सीख सकता है, तो उसको बोलते हैं अनौपचारिक। अभी वर्तमान में एक और जो है प्रचलन शिक्षा का बढ़ गया है, वो निरौपचारिक है। निरोपचारिक शिक्षा जो है ये है, इसको दूरस्थ शिक्षा भी कहते हैं। ओपन यूनिवर्सिटीज़ के माध्यम से जो शिक्षा दी जा रही है इसमें क्या है, टीचर होते हैं, समय भी निर्धारित होता है लेकिन स्थान नहीं निर्धारित नहीं होता, और टीचर जो है बच्चे के सामने नहीं होते।
टीचर जो है पर्टिकुलर नहीं होते, ऐसे कोई विशेष टाइम नहीं होता, विशेष बाउंड्री नहीं होती, विशेष स्थान नहीं होता, बस एक विशेष टाइम पे उनके एग्ज़ाम लिए जाते हैं और उनको नेक्स्ट क्लास के अंदर भेज दिया जाता है। ओपन यूनिवर्सिटी के माध्यम से, ओपन स्कूल के माध्यम से जो शिक्षा दी जाती है उसको निरौपचारिक शिक्षा कहते हैं। तो अब हम पढ़ लेते हैं कि शिक्षण को कितने ध्रुवीय प्रक्रिया बताया गया है पुरानी विचारधारा के हिसाब से, नई विचारधारा के हिसाब से। इसमें शिक्षण को पुरानी विचारधारा जो कि एडम्स ने दी थी, एडम्स ने द्विध्रुवीय माना था शिक्षा को कि शिक्षण जो है, शिक्षा नहीं शिक्षण मतलब टीचिंग, तो इसको द्विध्रुवीय माना था कि इसके दो ध्रुव होते हैं और दो ध्रुव कौन से होते हैं, एक शिक्षक होता है और एक विद्यार्थी होता है। ऐसा एडम्स ने माना था और ये पुरानी विचारधारा है, पुराने तथ्यों के हिसाब से। उस टाइम ऐसा ही होता था, गुरुकुल वगैरह में शिक्षा होती थी बच्चों की और उसमें एक शिक्षक होता था, विद्यार्थी होता था, कोई क्रिएटिव गेम्स नहीं होती थी, किसी तरीके की मनोवैज्ञानिक शिक्षा नहीं थी वो वो बस यूँ ही बच्चे को एक बाउंड्री में ढाल के और शिक्षा दी जाती थी। शिक्षक होता था, विद्यार्थी होता था और उन, उनके बीच में जो है अंतःक्रिया होती थी। कोई निर्धारित पाठ्यक्रम नहीं होता था, पाठ्यचर्या नहीं होती थी। बच्चे बस जैसे उनके गुरु, उनके शिक्षक उनके उन्हें सिखाते थे वैसे ही जो है वो सीख जाते थे। तो इस तरीके से द्विध्रुवीय जो प्रक्रिया है वो चलती थी शिक्षण की और एडम्स ने दी थी, ऐसा आपने याद रखना है। इसमें शिक्षक शिक्षण के द्वारा विद्यार्थियों के व्यवहार में परिवर्तन एवं विकासात्मक परिवर्तन लाने वाली प्रक्रिया है। ये जो है इसमें शिक्षक क्या करता है, शिक्षण करवाता है और अपनी, अपने वे के अंदर, मतलब कोई मनोवैज्ञानिक विधियाँ नहीं होती, किस तरीके की कोई भी मतलब ऐसा मनोरंजन वाला जो है सिस्टम नहीं होता, बस शिक्षक सिखाता है और बच्चा सीखता है, उसका, उसके व्यवहार में परिवर्तन किया जाता है और उसके व्यवहार का विकास किया जाता है। नई नई जो चीज़ें होती है जो उसके व्यवहार में विकसित नहीं होती उन चीज़ों को विकसित किया जाता है। उसके बाद में फिर नई नई विचारधारा आई, शिक्षण का नया रूप आया, नए नए मनोवैज्ञानिक आए, उन्होंने शिक्षा को, शिक्षण को मनोवैज्ञानिक रूप दिया। तो उस समय क्या है, शिक्षण को त्रिध्रुवीय मान लिया गया। त्रिध्रुवीय के अंदर जो है जॉन ड्यूवी का नाम भी आता है और बी एस ब्लूम का भी नाम आता है। इन्होंने त्रिध्रुवीय माना कि एक शिक्षक होता है, एक विद्यार्थी होता है और एक पाठ्यचर्या होती है, जिसके साथ ये दोनों अंतःक्रिया करते हैं और शिक्षण करवाया जाता है। मतलब जो शिक्षक और विद्यार्थी है वो किसके माध्यम से अंतःक्रिया करते हैं, पाठ्यक्रम के माध्यम से, ठीक है। इन दोनों के जो अंतःक्रिया होती है वो पाठ्यक्रम के माध्यम से होती है। ये पाठ्यक्रम से सीखते हैं, शिक्षक जो है पाठ्यक्रम के माध्यम से बच्चे को सिखाता है। तो ये त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है जिसका जो जिक्र किया था वो बी एस ब्लूम और जॉन ड्यूवी ने किया था और द्विध्रुवीय प्रक्रिया का जिक्र किया था एडम्स ने, वो पुरानी विचारधारा है। इस पर जॉन ड्यूवी ने सर्वाधिक बल दिया, मैंने पहले ही बता दिया। उद्देश्यपूर्ण होता है शिक्षण हमेशा, मतलब शिक्षण बिना उद्देश्य के नहीं हो सकता, इसका कोई ना कोई उद्देश्य होता है, कोई ना कोई ऐसी जो चीज़ है वो शिक्षक के द्वारा बच्चे के अंदर विकसित करनी होती है, कोई कौशल विकसित करने होते हैं, किसी तथ्य के बारे में बच्चे को अवगत कराना होता है, तो कोई ना कोई उद्देश्य होता है।
उद्देश्यपूर्ण नियोजन भी होता है मतलब शिक्षक ऐसे ही कुछ भी पढ़ाने नहीं लग जाता, वो पर्टिकुलर तैयारी करता है, पर्टिकुलर एक टॉपिक होता है जिसके बारे में, जिस कंसेप्ट को बच्चे को समझाना है उसके बारे में शिक्षक पहले से नियोजन बनाता है, योजना बनाता है। शिक्षण के द्वारा विद्यार्थियों के व्यवहार में उत्पन्न समस्याओं का निदान करके उपचार किया जाता है। अब निदान और उपचार मूल्यांकन वाले टॉपिक में पढ़ते हैं। निदान होता है कठिनाइयों का पता लगाना। जैसे डॉक्टर होता है ना, पहले जांच करता है तो पहले वो पता लगाता है कि मरीज को बीमारी है क्या, उसके बाद वो उपचार करेगा। अगर वो निदान ही नहीं करेगा, अगर वो कठिनाइयों का पता ही नहीं लगाएगा, उसे पता ही नहीं होगा कि बीमारी है क्या, तो फिर वो उपचार नहीं कर पाएगा, वो दवाई नहीं दे पाएगा। इसी तरीके से शिक्षण में भी होता है। बच्चे को जो समस्याएँ होती है, जो कठिनाइयाँ होती है, पहले उनका पता लगाया जाता है शिक्षक के द्वारा और फिर उनका उपचार किया जाता है। शिक्षण का मापन किया जाता है। मापन का मतलब है उसे जो नंबरिंग दी जाती है, उसे ग्रेड्स दिए जाते हैं कि बच्चा किस लेवल पे है, उसने कितना सीखा है, तो उसे मापन कहते हैं। तो मापन भी किया जाता है शिक्षण का। शिक्षण एवं अधिगम दोनों साथ साथ चलने वाली प्रक्रियाएँ हैं। ये तो इसको समझना ज़्यादा कठिन नहीं है, आप पता लगा सकते हैं हम शिक्षण क्यों करवाते हैं, बच्चे को अधिगम करवाने के लिए। तो अगर शिक्षण करवाएंगे तो जाहिर सी बात है बच्चे में अधिगम तो होगा ही। तो शिक्षण और अधिगम दोनों साथ साथ चलने वाली प्रक्रिया है। शिक्षण आमने सामने होने वाली प्रक्रिया है। जो शिक्षण होता है वो आमने सामने होने वाली प्रक्रिया है। जैसे बच्चे बैठे होते हैं और शिक्षक जो है उनको पढ़ा रहा होता है, उनको टीच करवा रहा है, उनको सिखा रहा होता है। तो शिक्षण तभी होता है जब बच्चा और टीचर आमने सामने होते हैं, उसी सिचुएशन में शिक्षण जो है पॉसिबल हो पाता है। शिक्षण के द्वारा पूर्ण कौशल का विकास किया जाता है। शिक्षण के माध्यम से जो शिक्षक है वो बच्चे के अंदर पूरा कौशल विकसित करता है, मतलब बच्चे के अंदर वो जो स्किल है उसको पूरी तरीके से डबल डेवलप करता है शिक्षण के माध्यम से। अब आ जाते हैं शिक्षण के चर, और शिक्षण के चर पूछ भी लिए जाते हैं और उनके उनके बारे में ये भी पूछ लिया जाता है कि वो चर किस तरह के हैं। विषय वस्तु को प्रभावित करने वाले या होने वाले घटक चर कहलाते हैं। मतलब जो विषय वस्तु को प्रभावित करते हैं वो चर जो है, वो घटक जो हैं वो क्या कहलाते हैं, शिक्षण के चर कहलाते हैं। जो पाठ्यचर्या है, जो विषय वस्तु है, जिसके बारे में बच्चे को अवगत कराना है, जिसके बारे में बच्चे को बताना है, पढ़ाना है, अधिगम करवाना है, उस उसके अंदर जो जो घटक शामिल होंगे ना उस उसको शिक्षण के चर कहते हैं। तो आप जान सकते हैं कि शिक्षण के अंदर कौन कौन से घटक होते हैं। शिक्षक होता है, ठीक है, बच्चा होता है और पाठ्यचर्या होती है। तो इनको कहते क्या हैं, जो शिक्षक होता है वो स्वतंत्र चर होता है, वो किसी पे डिपेंड नहीं होता, ना वो पाठ्यचर्या पे डिपेंड है ना ही वो बच्चे पे डिपेंड है। उसे पता है कि उसे क्या समझाना है, कितना समझाना है और किन विधियों का यूज़ करना है। तो वो स्वतंत्र है, वो फ्रीडमिक है, उसे किसी की जो है बच्चे या पाठ्यचर्या के ऊपर डिपेंड रहने की ज़रूरत नहीं है। आश्रित चर होता है बच्चा। बच्चा हर तरीके से किस पे आश्रित होता है? टीचर पे होता है कि टीचर अगर समझाएगा तो ही बच्चा समझेगा, तो ही बच्चा अधिगम करेगा। तो बच्चा जो है आश्रित होता है, किस पे आश्रित होता है? जो है टीचर पे आश्रित होता है। मध्यस्थ चर, मध्यस्थ चर कौन सा होता है? पाठ्यचर्या होता है, जिसके साथ जो है इंटरेक्ट किया जाता है शिक्षक और बच्चे के द्वारा। तो ये तीन चर होते हैं, ये आपने याद रखनी है। फिर आता है शिक्षण का महत्व। अब शिक्षण का महत्व बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप टीचर बनने वाले हैं तो शिक्षण का महत्व तो समझते ही होंगे। शिक्षण करवाने से पहले उद्देश्यों का निर्धारण किया जाता है। बिना उद्देश्य के निरुद्देश्य जो है शिक्षण कभी नहीं हो सकता। पहले ही उद्देश्य निर्धारित किए जाते हैं भी किस तरीके से कौन से कौशल बच्चे में विकसित करने हैं, कौन सी चीज़ें बच्चे को सिखानी है, और उन्हीं उद्देश्यों के आधार पर शिक्षण करवाया जाता है। फिर जो त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है उसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि शिक्षण उद्देश्य होते हैं, फिर अधिगम अनुभव और फिर इनका मूल्यांकन किया जाता है कि पहले शिक्षण उद्देश्य निर्धारित किए जाते हैं, फिर बच्चे को अधिगम अनुभव कराया जाता है और फिर उसका मूल्यांकन किया जाता है कि उसने कितना सीख लिया। और फिर जो है अधिगम अनुभव अनुभव करवाने के बाद में मूल्यांकन करके उस मूल्यांकन को उद्देश्यों से मिलाया जाता है कि जो उद्देश्य निर्धारित किए थे उस हिसाब से बच्चे का मूल्यांकन, बच्चे का अधिगम हुआ है या नहीं हुआ, और अगर नहीं हुआ है तो कितना हुआ और क्यों नहीं हुआ। जितना हुआ है उतना ठीक है, जो नहीं हुआ वो क्यों नहीं हुआ, उसकी कठिनाई क्या है, फिर उसका निदान किया जाता है। और फिर निदान करने के बाद में जो कठिनाइयाँ थी, जो समस्याएँ थी, उनको दूर करके उपचार किया जाता है। तो ये पूरी प्रक्रिया होती है। शिक्षण पाठ्यक्रम के अनुसार होता है, ऐसे नहीं है कि शिक्षक क्लास में जाएगा हर बार कुछ नया पढ़ा देगा, ऐसा नहीं होता। पाठ्यक्रम के हिसाब से बच्चे को पढ़ाया जाता है और पाठ्यक्रम बच्चे की ज़रूरत के हिसाब से बना होता है और शिक्षक उसी को टीच करवाता है, उसी को शिक्षण के माध्यम से बच्चे के अंदर विकसित करता है। शिक्षण के साथ पाठ्य सहगामी क्रियाएँ भी होती हैं। को स्कॉलास्टिक जो एक्टिविटीज़ होती है वो होती हैं। बच्चे को सिर्फ पढ़ाया ही नहीं जाता स्कूल के अंदर, उसको पढ़ाने के साथ साथ और भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ करवाई जाती है जिसके माध्यम से उसकी स्किल जो है डेवलप होती है और ये ज़रूरी भी होती है। और आजकल तो स्कूलों में ये कंपलसरी कर दिया गया है कि बच्चे को अकेला पढ़ाना ही नहीं है, उसे गेम्स के अंदर, आर्ट एंड क्राफ्ट के अंदर, डांस, सिंगिंग, ये सब चीज़ें भी शामिल की गई हैं ताकि बच्चा जो है बोरियत फील ना करे और अगर उसके अंदर ऐसी कोई स्किल है तो वो भी डेवलप हो जाए। तो आज हमारा शिक्षा मनोविज्ञान का पूरा का पूरा टॉपिक ख़त्म होता है। हमने जो है मनोविज्ञान की शाखाएँ देखी और फिर शिक्षा मनोविज्ञान जो पहली शाखा थी उसको कंप्लीट कर लिया। बाकी की शाखाएँ हैं उनको पढ़ने की हमें ज़रूरत नहीं है, बस उनके बारे में हमें इतना पता होना चाहिए कि उन शाखाओं में किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है। तो कैसी लगी क्लास, इस क्लास का आप कमेंट बॉक्स में रिव्यू ज़रूर दीजिएगा।
और मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि यूट्यूब जो है, यूट्यूब पे सारी दुनिया है मतलब बहुत बड़ा ये प्लेटफॉर्म है, लेकिन यहाँ पे जो फालतू की चीज़ें हैं वो प्रमोट हो जाती है ऑडियंस के द्वारा, व्यूअर्स के द्वारा उनको पसंद कर लिया जाता है। लेकिन जो काम की चीज़ें होती है, अगर कोई मेहनत कर रहा है, आप, आपको अच्छा कंटेंट दे रहा है, तो उसको कभी भी जो है वो रिस्पेक्ट, वो इज्जत, वो जो फॉलोइंग है वो नहीं मिल पाती, जैसा मेरे साथ हो रहा है। तो आई होप आप समझ रहे होंगे और आप ज़रूर सपोर्ट करेंगे। आप क्लास के बाद अपना रिव्यू ज़रूर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें एंड लाइक भी करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.